हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक ही होंगे। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं संविदा staff nurse पुरुष दोनों के लिए जो भर्ती निकली है उसमें क्या जानकारी रहेगी। तेरह जून से फॉर्म प्रारंभ हो चुके हैं, कुल पद कितने रहेंगे, योग्यता क्या रहेगी, आयु क्या रहेगी, अब रजिस्ट्रेशन कहाँ से होगा, क्योंकि पहले जो registration SAMS dot co dot in ये वेबसाइट थी उससे होता था, लेकिन अब उस पर बैन लगा दिया गवर्नमेंट ने किसी कारण से, तो अब रजिस्ट्रेशन कहाँ से होगा ये सारी जानकारी समझेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल में नए मेहमान हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन से सबसे पहले आप अपडेट हो सकें। दोस्तों अब इसमें दिया गया कि अपलोड डॉक्यूमेंट्स भी कौन-कौन से होंगे, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो के द्वारा बताऊँगा। बस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, कहीं से भी स्किप ना करें। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश संविदा staff nurse के चयन के लिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट द्वारा 2023-24 का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है गवर्नमेंट के तरफ से। ठीक है, इसमें क्या-क्या जानकारी रहेगी सारी जानकारी हम समझते हैं इस वीडियो के द्वारा, लास्ट तक ज़रूर बने रहे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश के अंतर्गत एनएचएम मध्य प्रदेश के अंतर्गत संविदा staff nurse के पदों के लिए एमपी ऑनलाइन के वेब पोर्टल पर के माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। ठीक है, इसमें क्या-क्या रहेगा। एनएचएम मध्य प्रदेश के द्वारा संविदा staff nurse के 2877 टोटल पोस्ट पर भर्ती निकाली गई है। इसमें पूरी जानकारी समझते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं staff nurse की टोटल पद जो रहेगा 2877 टोटल पद रहेंगे। इसमें से महिला पद के लिए पच्चीस सौ उनबे टोटल पद रहेंगे। ठीक है, इसके बाद में संविदा staff nurse पुरुष के लिए कितने पद रहेंगे, टोटल इसमें 288 पद रहेंगे, ये पुरुष के लिए हैं। ठीक है, इसमें टोटल 288 पद रहेंगे। ठीक है, आगे जानते हैं इसमें तेरह छः दो हज़ार तेईस से रजिस्ट्रेशन और बीस छः दो हज़ार तेईस को करेक्शन रहेगा। इसके बाद में आपके अंतिम तारीख जो रहेगी चार सात दो हज़ार तेईस को रहेगी। इसके बाद त्रुटि सुधार किसी प्रकार का आपके आवेदन में कुछ करेक्शन हो तो आप पाँच सात दो हज़ार तेईस तक आप करेक्शन करवा सकते हो। इसके बाद में शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, संविदा staff nurse महिला के लिए आपकी जो क्या एजुकेशन रहेगी, बारहवीं पास होना कंपलसरी रहेगा और इन सब्जेक्ट से होना कंपलसरी रहना चाहिए। ठीक है, बारहवीं पास होना कंपलसरी रहेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी ये सब्जेक्ट आपके होने चाहिए। इसके बाद में बीएससी नर्सिंग और अथवा इसमें से जनरल नर्सिंग या ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान, सीनियर मिडवाइफरी में प्रशिक्षण होना चाहिए। Madhya Pradesh nursing counselling registration का वैध पंजीयन आपके पास होना चाहिए, तभी आप फॉर्म में हिस्सा ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, संविदा staff nurse पुरुष के लिए क्या रहेगा, बारहवीं पास होना कंपलसरी रहेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये तीनों सब्जेक्ट आपके पास होने चाहिए, बीएससी नर्सिंग होना चाहिए, मध्य प्रदेश काउंसलिंग का वैध पंजीयन आपके पास होना चाहिए, तभी आप फॉर्म में आगे बढ़ सकते हो।
आवेदन के समय अभ्यर्थी को निम्नलिखित स्वप्रमाणित दस्तावेजों को अपलोड करना होगा, इसके बिना आपके आवेदन को अस्वीकार कर दिया जाएगा। हाई स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा की अंकसूची लगेगी, वो स्कैन होगी। बारहवीं की जो मार्कशीट है, आपकी अंकसूची है, उसे भी स्कैन करना होगा। टेन प्लस टू शिक्षा पद्धति में जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान और भौतिकी के साथ हायर सेकेंडरी पास होना कंपलसरी रहेगा, उसे भी आपको अपलोड करना रहेगा। ठीक है, इसके बाद staff nurse महिला बीएससी अथवा जनरल नर्सिंग या फिर ज्येष्ठ प्रसूति या मिडवाइफरी इनमें उत्तीर्ण होना चाहिए और आपका रजिस्ट्रेशन वैध पंजीयन भी आपका स्कैन होगा। staff nurse पुरुष के लिए भी आपका बीएससी नर्सिंग होना कंपलसरी रहेगा और मध्य प्रदेश नर्सिंग का जो वैध पंजीयन है उसे भी आपको अपलोड करना रहेगा। ठीक है, इसके बाद उपरोक्त दस्तावेज के पीछे के पन्नों में अगर किसी प्रकार की कोई जानकारी आपकी जो है तो उसे भी अपलोड करना रहेगा। मध्य प्रदेश का मूल निवासी प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, उसे भी आपको स्कैन करके अपलोड करना रहेगा। इसके बाद में सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा, जिसमें आर्थिक रूप से ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो उसे भी आपको अपलोड करना रहेगा। आर्थिक रूप से किए जाने वाले, दिए जाने वाले कमज़ोर वर्ग के लिए प्रमाण पत्र जो दिया जाता है, जो जारी किया जाता है, उसे भी अपलोड करना रहेगा। दस्तावेज अपलोड, आवेदक के दस्तावेज को अंतिम तिथि से पहले अपलोड करना रहेगा, तभी आपको जो है आवेदन स्वीकार किया जाएगा। ठीक है, आवेदन की अंतिम तिथि से पहले आपको आवेदन दस्तावेज सत्यापन करवाना रहेगा। आवेदन की तिथि समाप्त होने के बाद दस्तावेज को स्वीकार नहीं किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें आवेदक द्वारा वांछनीय अपलोड करते समय आवेदन को का, कालमवार किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं तो उन्हें अच्छे से चेक कर लें, संतुष्ट हो जाए उसके बाद ही आपके फॉर्म को आप कंफर्म कर लें, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार की त्रुटि की संभावना ना रहे। योग्यता क्या रहेगी, किस प्रकार से गणना होगी? योग्यता रहेगी आपकी 21 से 43 वर्ष की योग्यता रखी गई है। एक एक दो हज़ार तेईस से आपकी आयु की गणना की जाएगी। आरक्षण दिया जाएगा आयु के संबंध में तो S T, S C, O B C, अन्य पिछड़ा वर्ग महिला को भी आरक्षण दिया जाएगा। इसके बाद में एक बड़ी अपडेट इसमें और भी निकल कर आ रही है। महिला कैंडिडेट्स में अगर आप अनारक्षित श्रेणी से आते हैं तो आपको अलग से पाँच वर्ष का छूट का प्रावधान दिया जाएगा। ठीक है, ये पाँच वर्ष का छूट का प्रावधान हो गया। इसके बाद में हम वेतन की बात करते हैं। चयनित उम्मीदवार को संविदा staff nurse के रूप में नियुक्त किए जाने के बाद उन्हें प्रति माह बीस हज़ार रुपये प्रति माह के रूप में आपको पेमेंट दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे क्या जानकारी रहेगी। W W W dot M P online dot G O V dot in ये वेबसाइट रहेगी, इससे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके अलावा एक और वेबसाइट है W W W dot N H M dot M P dot government dot in, ये वेबसाइट से भी आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बाद मैं अगला वीडियो में आपको दिखा दूंगा कैसे क्या रजिस्ट्रेशन करना। अब देखिए, ऑनलाइन लिखित परीक्षा में चालीस प्रतिशत पर जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 36 और ओबीसी के लिए 35 परसेंट और 30 परसेंट पे एस टी के लिए प्रावधान रखा गया है। इसमें आप पास के कैंडिडेट में आएंगे। इसके बाद जो परिणाम आपके मेरिट लिस्ट के अनुसार आएंगे उसी के अनुसार आपको चयनित किया जाएगा। ठीक है, ये सारी जो डिटेल है ये चयनित परीक्षा के ऊपर ही रहेगी। आगे बढ़ते हैं। चयनित उम्मीदवार को निम्नलिखित मूल दस्तावेज को परिचय पत्र या दस, प्रस्तावित पत्र मूल जो भी आपकी जो कॉपी रहेगी उनको आपको जेरॉक्स कॉपी भी आपको लेकर के जाना है और समय के भीतर ही आपको आवश्यकता अनुसार आपको जो है वेरिफिकेशन करवाना रहेगा। दसवीं की मार्कशीट या फिर उच्च शिक्षा या फिर आपकी जो उत्तीर्ण आपने किया है पाठ्यक्रम उसमें अगर सेमेस्टर भी है तो भी आप चलेगा। पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आपको देना रहेगा। मध्य प्रदेश उपमंडल अधिकारी राजस्व के द्वारा जारी किया गया जाति प्रमाण पत्र स्कैन भी होगा, वहाँ पर कॉपी भी लगेगी। आवास प्रमाण पत्र अगर है तो वो भी लेकर के आपको जाना है। फिटनेस प्रमाण पत्र अगर आपके पास है तो वो भी लेकर जाना। बस फिटनेस में आप ध्यान रखिएगा पंद्रह दिन से पुराना नहीं होना चाहिए। staff nurse के चयनित में ऑनलाइन लिखित परीक्षा के प्राप्त अंकों की प्रति भी आपको लेकर जाना है। एडमिट कार्ड मूल कॉपी जो रहेगी वो सौ प्रमाणित आपको देना रहेगा। उपरोक्त प्रमाण पत्र और दस्तावेजों में के अभाव में उम्मीदवार को पद के लिए योग्य घोषित किया जाएगा। इसके अलावा किसी प्रतिनिधित्व का स्वीकार नहीं किया जाएगा। जो अगर आपने इसके अलावा और कुछ अगर आपने शामिल किया गया है, डॉक्यूमेंट्स दिए हैं, तो उन्हें वेरिफिकेशन में दायित्व नहीं देंगे। अब हम समझते हैं कार्य दायित्व क्या रहेगा। डिलीवरी पार्ट टाइम और कार्यरत staff nurse, ठीक है, प्रोटोकॉल के अनुसार सुरक्षित प्रसव संपादित करना, न्यूनतम 20 प्रसव प्रति माह पर अथवा न्यूनतम 10 प्रसव जो है सीएस एवं पीएससी रिमार्क पर रखे। गर्भवती महिला का संपूर्ण हीमोग्लोबिन, पेशाब, बीपी और पेट की जांच करना आवश्यक और प्रविष्टि में एमसी एमपीसी कार्ड करना अनिवार्य रहे। खतरे के लिए खून की जांच करना, रक्तचाप और आड़ा या जुड़वा गर्भ आदि जो भी समस्या रहती है उन सब का उपचार करना तथा सुविधा उपलब्ध न होने पर किसी भी क्रियाशील स्वास्थ्य संस्था के जननी एक्सप्रेस वाहन को रेफर करना। सामान्य हेलो हीमोग्लोबिन पर 11 ग्राम के ऊपर आईएफए की एक बड़ी गोली खून की कमी और 8 से 11 ग्राम आईएफए की दो बड़ी गोली का सेवन की सलाह देना, ये आपके कार्य रहेंगे। गंभीर एनीमिया वाली महिला को सीमांत संस्था के प्रबंधन हेतु रेफर करना। वाली महिला को गर्भवती महिला को संपूर्ण जांच कर एडमिशन शीट तैयार किया जाए, ये आपका कार्य रहेगा। निर्धारण प्रोटोकॉल के अनुसार फोटोग्राफ संबंधित संधारण किए जाए और जिसमें फीटल तथा मेंटरल डिस्पेस निर्धारण प्रोटोकॉल और अवरुद्ध लेबर का प्रबंधन और रेफरल किया जाए। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले। धन्यवाद आप सभी का वीडियो देखने के लिए।